इन तस्वीरों से साफ है कि uttar pradesh के सियासी घमासान में कोई भी पीछे नहीं रहना चाहता। जहां राज्य में सत्ता पर काबिज सपा ने आज बनारस में rally की तो मोदी ने गोरखपुर में विजय शंखनाद rally की। कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी भी अमेठी में जनता के बीच गए और जनता दरबार लगाया। देश के सबसे ज्यादा सांसद UP से ही आते हैं और हर पार्टी यहां अपनी सियासी जमीन को मजबूत करना चाहती है। मोदी और मुलायम के भाषणों के बीच ही बड़ी खबर आई जब राहुल गांधी ने साफ किया कि चुनाव के बाद कांग्रेस के सत्ता में आने पर अगर सांसद उन्हें प्रधानमंत्री पद के लिए चुनते हैं तो वो इस पर जरूर विचार करेंगे। चुनाव के बाद कांग्रेस के सत्ता में आने पर अगर सांसद मुझे प्रधानमंत्री पद के लिए चुनते हैं तो मैं इस पर जरूर विचार करूंगा। इसके अलावा चुनाव से पहले ही प्रधानमंत्री उम्मीदवारी पर बोलते हुए उन्होंने एक बार फिर से साफ किया कि कांग्रेस में पहले से ही प्रधानमंत्री पद का दावेदार चुनने की व्यवस्था नहीं है और प्रधानमंत्री चुनना सांसदों का काम है। मनमोहन सिंह को भी हमारे चुने हुए सांसदों ने ही प्रधानमंत्री चुना था। कांग्रेस में पहले से ही प्रधानमंत्री पद का दावेदार चुनने की व्यवस्था नहीं है। ये लोकतांत्रिक व्यवस्था नहीं बल्कि व्यक्तिवाद की व्यवस्था है। प्रधानमंत्री चुनना सांसदों का अधिकार है और ये उनके पास रहना चाहिए। राहुल गांधी ने विपक्ष पर हमला बोलते हुए कहा कि हम UP में जब तक सरकार नहीं बनाएंगे राज्य का भला नहीं होने वाला।
जब तक uttar pradesh में कांग्रेस पार्टी की सरकार नहीं आएगी तब तक uttar pradesh आगे नहीं जा सकता। आप लिख के मुझसे ले लो, जेब में डाल दो। अमेठी में हम मजबूत हैं, रायबरेली में मजबूत हैं, बाकी जगह हम मजबूत हैं। uttar pradesh में हमारे, हमको कांग्रेस पार्टी की सरकार बनानी है।
राहुल ने एक बार फिर से प्रधानमंत्री पद की उम्मीदवारी पर अपने इरादे साफ किए, लेकिन बनारस में मुलायम ने एक बार फिर से केंद्र में बड़ी भूमिका की चाहत रखी। इस दौरान सपा मुखिया ने केंद्र सरकार पर सीधा हमला बोलते हुए उसकी नीतियों पर सवाल खड़े किए। साथ ही अपने भाषण में नेताजी ने बीजेपी के प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार नरेंद्र मोदी की हैसियत ही पूछ डाली।
प्रधानमंत्री का उम्मीदवार और कहते गुजरात बना देंगे। कृपा करके सोचना, विचार करना, अब गुजरात बनाने की तुम्हारी कोई हैसियत नहीं रहेगी। क्या गुजरात में किया आपने? आपको पता लगाना चाहिए अभी पार्टी के लोगों से। ये भारतीय जनता पार्टी की आप जानते झूठी अफवाह फैलाने के अलावा कोई काम नहीं।
वहीं गोरखपुर में मोदी ने UP सरकार पर तंज कसते हुए कहा कि मुलायम गुजरात से कभी मुकाबला नहीं कर सकते।
नेताजी, गुजरात बनाने का मतलब होता है लगातार 10 साल तक दस परसेंट से भी ज्यादा कृषि दर बनाना, इसका मतलब गुजरात होता है। तीन चार परसेंट में लुढ़क जाना, ये नेताजी आपकी हैसियत का नमूना है।
चुनाव का समय नजदीक देख सभी दल अपनी अपनी पार्टियों के जनाधार को बढ़ाने के मिशन पर लग चुके हैं और हमेशा से कहा जाता है कि दिल्ली का रास्ता UP से गुजरता है। ऐसे में कोई भी पार्टी आगामी चुनाव में अपने सियासी गणित को साधने के लिए कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती। ब्यूरो इनपुट्स के साथ आशुतोष शुक्ला की रिपोर्ट, DD News.